नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, हम बात करेंगे कुंभ राशि वाले जातकों के लिए जून माह का चौथा सप्ताह यानी 23 से 28 जून का समय आपके लिए कैसा रहेगा, आपके ग्रह नक्षत्र के सितारे किस प्रकार गति करने वाले हैं तथा इस सप्ताह आपका व्यापार, व्यवसाय, करियर, लव लाइफ और आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। छात्रों के लिए छात्र जीवन, प्रेम जीवन और आपको पैसों की स्थिति, धन दौलत की स्थिति और दुकानदारों की स्थिति किस प्रकार से इस सप्ताह व्यतीत होने वाली है। आपको बताएंगे कि इस सप्ताह आपको कौन से कार्यों को करना आपके लिए बेहतर साबित होगा। आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से, वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले माता रानी के सच्चे भक्तों से विनती है कि जो भी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके माता रानी को कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें तथा वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि इस सप्ताह के शुरुआत में ही 23 जून को त्रिपुष्कर योग का निर्माण हो रहा है और 25 जून को भी त्रिपुष्कर योग का निर्माण हो रहा है। वहीं 28 जून को सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। सर्वार्थ सिद्धि योग के निर्माण से और त्रिपुष्कर योग के निर्माण से आप इन तीन दिनों में किसी भी शुभ कार्य का प्रारंभ कर सकते हैं, पैसों का आदान प्रदान कर सकते हैं, नई ऊर्जा और नए अच्छे कार्यों का प्रारंभ भी आप इस सप्ताह कर सकते हैं। ऐसे में कुंभ राशि वाले जातकों के लिए यह सप्ताह काफी उत्तम साबित होगा, काफी आकर्षक साबित होगा। नौकरी और व्यवसाय के लिए आपका यह सप्ताह काफी अच्छा रहेगा। आपको आपके उपलब्धियों के लिए उचित पारितोष भी प्राप्त होंगी। बुद्धि और बेहतरी के मजबूत संकेत मिल रहे हैं। आपका नेटवर्क बढ़ेगा, आपकी छवि भी निखर कर लोगों के सामने आ सकती है। आप अपने वरिष्ठ अधिकारियों, सहकर्मियों के साथ मजबूत संबंध स्थापित कर पाने में काफी सक्षम रहेंगे। कोई पुराना दिया गया ऋण भी आप प्राप्त कर सकते हैं। आपकी वित्तीय स्थितियों में सुधार होगा। पारिवारिक जीवन भी आपका सामंजस्यपूर्ण रहेगा। कार्य सिद्धि यात्राएं फलदायी साबित होंगी तथा इस सप्ताह प्रेम संबंधों के लिए भी आपका समय बेहद ही शुभ रहने वाला है। आपको मिश्रित परिणामों की प्राप्ति होंगे तथा सर्वार्थ सिद्धि नामक योग का निर्माण होने के कारण अगर आप किसी नए और अच्छे कार्यों को करवा, करना चाहते हैं तो उसमें भी आप प्रयास कर सकते हैं। चल रहे कामों में आपको थोड़ी बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है, परंतु माता रानी आपके जीवन में बड़ा चमत्कार इस सप्ताह करने वाली हैं। आपको आपके कार्यक्षेत्र के अलावा आपके समाज में आपका सम्मान में बढ़ोतरी कर सकती हैं। आपके व्यक्तित्व और आपके वैभव में बढ़ोतरी होंगी। माता रानी आपके हर एक चित्र में, हर एक क्षेत्र में आपका सहयोग करेंगी तथा आप इस सप्ताह प्रभावशाली लोगों के साथ भी अपने संपर्क को स्थापित कर सकते हैं। जो जातक विदेश में रहते हैं, आप अपने आप को बेहतर साबित करके अपने देश का नाम भी रोशन कर सकते हैं। संतान का विवाह संबंध पक्का हो सकता है। आपके विवाह में आ रही रुकावटें दूर हो सकती हैं।
विद्यार्थियों के लिए भी यह सप्ताह काफ़ी उत्तम रहेगा। आपकी इच्छा शक्ति में बढ़ोतरी होंगी। आप उत्साहपूर्वक अपने कार्यों को अंजाम दे सकते हैं और भाग्य के साथ होने से रुकी हुई परियोजनाएं आपकी प्रगति करेंगी। भाग्य आपका साथ देगा। सकारात्मक विकास भी आप प्राप्त कर सकते हैं। वित्तीय मामले आसानी से आपके आगे बढ़ेंगे और आपको आय का एक अतिरिक्त स्रोत भी प्राप्त हो सकता है। आपको पैसे कमाने के नए मौके प्राप्त होंगे। धन दौलत में आपकी बढ़ोतरी होंगी तथा लाभ प्राप्त करके आप सुविचारित निर्णय भी ले सकते हैं, जो भविष्य में वर्तमान में आपका बेहद ही लाभ दिलाने में आपकी सहायता कर सकता है। आपको अपने नई साझेदारी में प्रवेश करने के बेहतरीन मौके मिलेंगे। वहीं जो लोग अकेले जीवन जी रहे थे, अकेले जीवन जी रहे हैं, उन व्यक्तियों को एक आकर्षक प्रेम प्रस्ताव भी प्राप्त हो सकता है। आपके जीवन में प्रेम का समावेश हो सकता है। इसके साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि इस सप्ताह आपको आपके दैनिक दिनचर्या में बड़ा परिवर्तन देखने को भी प्राप्त हो सकता है। आपको बड़ा परिवर्तन देखने के भी मौके प्राप्त होंगे। इसके साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि कुंभ राशि वाले जातकों को इस सप्ताह अपने आप को व्यवस्थित करने के, अपने आप को बेहतर साबित करने के बेहतरीन मौके की प्राप्ति होंगी। यदि विद्यार्थियों को किसी प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से नौकरी की तलाश है तो आपको आपके चीज़ें आपके पक्ष में रहेंगी। आपको नौकरी की प्राप्ति हो सकती है, आप नौकरी को प्राप्त कर सकते हैं। वहीं कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको सफलता हासिल होंगी। आपके सारे के सारे कार्य बनेंगे और आप अच्छे से अच्छे कार्यों को भी करने के बेहतरीन प्रस्ताव भी प्राप्त कर सकते हैं। आप अपने वैवाहिक जीवन को काफ़ी सफल बना सकते हैं। वैवाहिक जीवन में आपका परिवर्तन होगा। आप अपने आप को बेहतर साबित करने का प्रयास भी इस सप्ताह करने वाले हैं। आप परिवार के सदस्यों के साथ संबंधों को बेहतर बना सकते हैं और आप मौज मस्ती और आनंद के मौके भी प्राप्त आसानी से करने में काफ़ी सक्षम रहेंगे। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।